नमस्कार, मैं हूं भावना सती और Junoon में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे एक Runner के काम के बारे में। एक Runner मैनेजमेंट के लिए सहायक होता है और वह मैसेज और डिलीवरी पहुंचाने के लिए इंटरनल और एक्सटर्नल फैक्टर्स के बीच एक ब्रिज का काम करता है। एक ऑफिस के अलग-अलग डिपार्टमेंट के हिसाब से एक Runner का काम अलग-अलग हो सकता है। Runner के कार्य: ऑफिस प्रबंधन को पूरा समर्थन मुहैया कराना, ऑफिस प्रबंधन द्वारा दिए गए निर्देश को प्राथमिकता देना और उन्हें विनम्रतापूर्वक मददगार तरीके से पूरा करना, और इसके साथ-साथ ऑफिस के रूटीन काम जैसे फ़ोन उठाना, फॉर्म भरना, स्लाइड जारी करना और अन्य काम को पूरा करना होता है। अब जानते हैं एक Runner की जिम्मेदारियां। इनमें सबसे पहले आता है विभिन्न सोल्यूशन और दृष्टिकोण के पॉजिटिव और नेगेटिव देखने के लिए तर्क और कारण का इस्तेमाल करना, संभावित काम के लिए अपने समझ का इस्तेमाल करना और इसके साथ-साथ निर्णय लेना, अच्छी कार्य योजना और सुधार के लिए आत्म प्रदर्शन पर ध्यान देना, जो कंपटीशन और मैनेजमेंट की प्रतिक्रिया है उसे समझना और उसके हिसाब से काम करना, अपने काम को दूसरों के साथ संयोजित करने के लिए सहयोगी रुख अपनाना, उपकरण और जो सिस्टम परिचालन है उस पर नियंत्रण रखना, भविष्य के उद्देश्य के लिए जो भी समस्याएं आई हैं उन्हें समझना और उनसे सीखना, इसके साथ-साथ जो मुश्किल मुद्दे हैं उनके समाधान निकालना और समाधान के इम्प्लीमेंटेशन के जो अलग-अलग यहाँ पर विकल्प मौजूद हैं उनका मूल्यांकन करना और साथ ही साथ जो विकास की जानकारी है उसकी समीक्षा करना। अब आपको बताते हैं एक Runner के लिए ज़रूरी चेकलिस्ट और बेस्ट प्रैक्टिसेस। इनमें सबसे पहला है प्रख्यात company के साथ जुड़ना। अगर आप एक प्रख्यात और भरोसेमंद company के साथ जुड़ते हैं तो ग्राहकों का आप पर भरोसा बढ़ता है। दूसरा है सिफारिश करने को कहें। किसी भी बिजनेस को मजबूत बनाने के लिए प्रचार एक बढ़िया तरीका है, इसीलिए अपने ग्राहकों को दूसरे लोगों को आपका नाम सुझाने को ज़रूर कहें। इसके बाद आता है अच्छा कार्य अनुभव। अक्सर लोग ऐसे Runner को चूज़ करना पसंद करते हैं जिनके पास एक अच्छा और लंबा अनुभव हो और साथ ही साथ बाजार में अच्छी रेप्यूटेशन हो, तो इस पर ज़रूर ध्यान दें। इसके बाद आता है समन्वय और रखरखाव। आप अपने काम को दूसरों के साथ संयोजित करने के लिए पहले तो एक सहयोगी रुख अपनाएं और इसके साथ साथ जो उपकरण है और सिस्टम परिचालन है उनका नियंत्रण करने के लिए भी एक सहयोगी रवैया ज़रूर अपनाएं। इसके बाद आता है पूरे काम की जांच करने के बाद लागत बताएं। आप ग्राहक को पूरे काम की जांच के बाद ही लागत बताएं, वरना ग्राहक का आप पर से भरोसा उठ सकता है। और आखिर में आता है तर्क और कारण। किसी भी प्रॉब्लम या सोल्यूशन के जो पॉजिटिव्स और नेगेटिव साइड्स हैं उन्हें देखने के लिए और उन्हें समझने के लिए तर्क और कारण का इस्तेमाल करें। अब आपको बताते हैं एक Runner के लिए ज़रूरी टूल्स और टेक्नोलॉजी के बारे में। इनमें सबसे ऊपर आती है फर्स्ट एड किट। ऑफिस में किसी भी तरह की आपात स्थिति के लिए एक Runner के पास हमेशा फर्स्ट एड किट मौजूद रहनी चाहिए। इसके बाद आती है पेपर क्लिप्स। क्योंकि एक Runner का ज़्यादातर काम पेपर वर्क से जुड़ा होता है, इसलिए उनके पास हमेशा पर्याप्त मात्रा में पेपर क्लिप्स मौजूद रहनी चाहिए, चाहे वो किसी भी विभाग में काम करते हों।
इसके बाद आती है स्टेशनरी। पेपर क्लिप की तरह ही दूसरा सामान जैसे पेन, पेपर, टेप या फिर स्टेपलर जैसे सामान हर Runner के पास पर्याप्त मात्रा में हमेशा मौजूद रहने चाहिए। इसके बाद आती है फोटो कॉपी मशीन। अब हर Runner के पास अपनी फोटो कॉपी मशीन रखना तो संभव नहीं है, लेकिन ऑफिस द्वारा मुहैया कराई गई फोटो कॉपी मशीन को मेंटेन करना और साथ-साथ उसमें पर्याप्त मात्रा में शीट्स बनाए रखना एक Runner का काम है। इसके बाद आता है फाइल फोल्डर। इंपॉर्टेंट दस्तावेज को अलग-अलग करने और सुरक्षित तौर पर रखने के लिए फोल्डर का इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद आती है कॉन्टैक्ट लिस्ट। एक Runner को अलग-अलग मैसेज को पहुंचाने और उन्हें रिसीव करने के लिए जो कितने सारे नंबर्स होते हैं उन्हें सेव करने के लिए कॉन्टैक्ट लिस्ट बहुत काम आती है। और आखिर में आता है वाहन। क्योंकि एक Runner को अलग-अलग मैसेज को प्राप्त करने या डिलीवरी पैकेजेस को लेने का काम हो सकता है, ऐसे में खुद का वाहन या फिर ऑफिस द्वारा मुहैया कराया गया वाहन काम आसान कर सकता है और इसके साथ-साथ समय भी बचाता है। अब आपको बताते हैं वो चीज़ें जो एक Runner को करनी चाहिए और जो नहीं करनी चाहिए। सबसे पहले वो बातें जिनका आपको ध्यान रखना है। सबसे ऊपर आता है प्रबंधन को पूरा समर्थन मुहैया कराना। इसके बाद प्रबंधन के जो निर्देश हैं उन्हें प्राथमिकता देना और उन्हें विनम्रतापूर्वक नवीनता और मददगार तरीके से पूरा करना। इसके बाद जो भी ऑफिस के रूटीन काम हैं जैसे फ़ोन संभालना, फोटोकॉपी करना, डेटा एंट्री करना, फॉर्म भरना और स्लाइड जारी करना आदि, इन सबको अच्छे तरीके से पूरा करना। इसके बाद आपको जो ऑफिस के सप्लाईज हैं, उपकरण हैं, उनको पर्याप्त मात्रा में मुहैया कराना है और इसके साथ-साथ जो भी पैकेजेस, मैसेज और जो दूसरी चीज़ें और मेल्स हैं उन्हें इकट्ठा करना। अब वो चीज़ें जो आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। सबसे पहले किसी से भी असभ्य व्यवहार ना करें, काम में बिल्कुल भी विलंब ना करें, ऑफिस के कुछ लोगों के प्रति पक्षपात का रवैया आप बिल्कुल ना रखें, ऑफिस के जो भी उपकरण हैं उनके प्रति लापरवाही ना बरतें और किसी भी चीज़ का गलत इस्तेमाल ना करें और आखिर में मैसेज की डिलीवरी का गलत निष्कर्ष ना निकालें। थैंक यू सो मच ये वीडियो देखने के लिए और मैं आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपके काम आएगा।